उनका कहना है सर हमारे सेमेस्टर पाँच में सिलेबस क्या चूज करना है, तो मैं एक एक करके एक्सप्लेन कर देता हूं, पहले प्रोग्राम वालों का कर देता हूं फिर ऑनर्स वालों का। प्रोग्राम के अंदर कोई भी कोर subject है ही नहीं। सेमेस्टर नंबर पांच है, प्रोग्राम के अंदर कोई भी कोर subject नहीं है। बोला गया भैया इसमें से कोई एक चूज कर ले, इसमें से कोई एक चूज कर ले, इसमें से कोई एक चूज कर ले, इसमें से कोई एक चूज कर ले। subjects दे दिए गए, इसमें से चूज करना है। कोर subject नहीं रखा गया, लेकिन ये कोर subject कॉलेज बना देते हैं अपने हिसाब से। कुछ कॉलेज वाले बोलेंगे, जैसे कि यूनिट नंबर वन मानते हैं तो यूनिट नंबर वन में ढेर सारे subject है, एचआरएम है, प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग है, ऑडिट एंड कॉर्पोरेट गवर्नेंस है, फाइनेंशियल रिपोर्टिंग है, डॉक्यूमेंटेशन है, डॉक्यूमेंट मैनेजमेंट सिस्टम है। तो एसओएल के अंदर एक तो ये subject दिया जाता है, प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग दिया जाता है, ये दो subject दिए जाते हैं और एक कॉर्पोरेट गवर्नेंस दे दिया जाता है। बाकी के ये दो subject वो देते ही नहीं, बच्चों को बोलते हैं ये नहीं देंगे। रेगुलर के अंदर में भी ये मिल सकता है। सर इसमें से कौन से subject आपको चूज करना चाहिए जो आपको बेनिफिट मिलेगा? तो मैं कहूंगा अगर आप एमबीए के साइड जा रहे हैं तो या तो आप एचआरएम को चूज कर लीजिए या प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग चूज करिए। ये दो subject चूज कर लिए, दोनों subject थियोरिटिकल है और आप पढ़ सकते हो, दोनों की बुक्स, स्टडी मटेरियल, हर चीज मार्केट में अवेलेबल है। ऑडिटिंग एंड कॉर्पोरेट गवर्नेंस वही करे जो आगे प्लान कर रहा है सीए के लिए, जो आगे प्लान कर रहा है और किसी अदर प्रोफेशनल कोर्सेज के लिए, वो ये subject चूज करे या फिर वो ये subject चूज करे। देखिए सारे subject अच्छे हैं, लेकिन मैं पहले फिलहाल बोलूंगा ये। दूसरा दिया गया आपका डिसिप्लिन स्पेसिफिक इलेक्टिव में, पहला दिया गया है फाइनेंशियल मैनेजमेंट ले लीजिए, या फिर आप goods and services tax and custom law बोल दिया, या फिर आपका ट्रेनिंग डेवलपमेंट या इंडस्ट्रियल लॉ। जो जीएसटी वाला पॉइंट है ये आपको नहीं दिया जाता जनरली, जीएसटी और एफएम देखो दोनों ही subject अच्छे, जीएसटी वाला पॉइंट नहीं दिया जाता। अब I don't know du वाले क्यों नहीं देते चूज करने पे। ऑनर्स में छठे में आता है, हाँ छठे में। तो आपको मैं कहूंगा कि आप जो है ना ये subject चूज करें स्कोरिंग के लिए, ये subject चूज करें। बहुत से बच्चे दो subject चूज करते हैं, एक करते हैं इंडस्ट्रियल लॉ और एक करते हैं फाइनेंशियल मैनेजमेंट। मैं बता रहा हूं फाइनेंशियल मैनेजमेंट जो है आपके subjects जो है वो कॉस्ट से आसान है और लाइफ में काफी इंपॉर्टेंट है मैनेजरियल वर्क के लिए। अगर आप आगे कहीं जॉब का प्लान कर रहे हो और चाहते हो बैंकिंग में एकदम अच्छे से जॉब मिले, बैंकिंग के टर्म्स को समझना, बड़ी कंपनी के अंदर, छोटी कंपनी में फाइनेंशियल मैनेजमेंट का काम ही नहीं है सर, बड़े ऑर्गेनाइजेशन में इसका वर्क होता है, ठीक है ना। तो एक तो मैं अगर क्लियर बताऊं, मैं यहां सिलेबस सिलेक्शन के लिए आपको ठीक से बता देता हूं कौन सा, मैं अगर हूं तो कौन से subjects लेने हैं आपको, मैं ये चीज बता देता हूं। एक तो मैं एचआरएम और इन दोनों में से चॉइस करूं, एक subject. दूसरा, यहाँ पे मैं फाइनेंशियल मैनेजमेंट चॉइस करना पसंद करूँगा। बाकी subject आपको मिलेगा ही नहीं, जनरली नहीं देते वो, कॉलेज टू कॉलेज डिपेंड करता है। रेगुलर कॉलेज नॉन कॉलेज में तो बोलते भैया यही subject है, लेना है लो, नहीं लेना मत, देते ही नहीं ऑप्शन। अब आप भी सोच सकते हो कि रेगुलर कॉलेज में ये ऑप्शन कंपलसरी क्यों किया गया, कुछ ना कुछ सोच समझ के करा होगा कि रेगुलर कॉलेज है, आगे रेपुटेशन डाउन ना हो। एसओएल के अंदर ना एक ये subject मिल जाता है आपको, इन दोनों में ऑप्शन, तो मुझे चॉइस करना बोले मैं फाइनेंशियल मैनेजमेंट ले लूँ। अब भाई ये subject ऐसे है ना, एक ईडी है, एक पर्सनल फाइनेंस है। मैं कहूँगा पर्सनल फाइनेंस ज्यादा इजी है, थियोरेटिकल प्लस प्रैक्टिकल है। और जो ईडी है एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट, इस बार का रिजल्ट मैं एसओएल का बताऊँ, दस में से ना आठ बच्चे फेल हैं, और इसमें वन मंथ की छुट्टी मिले थे। I don't know बच्चों को क्यों फेल हुए, कैसे हुए, मुझे नहीं पता। तो मैं नहीं सजेस्ट करता ये लो, आप ये subject चूज करो। <coughs> सारा मिक्स करके, सारा मिक्स करके पोस्ट ऑफिस में कैसे पैसे जमा कराते हैं, निकालते हैं, बैंकिंग से रिलेटेड थोड़ा है, मतलब फाइनेंस, पर्सनल फाइनेंस, हम अपने जीवन में मुझे पाँच लाख रुपए दे दिया जाए तो हम उसको किस तरीके से मैनेज करेंगे, थोड़े पैसे पोस्ट ऑफिस में डालेंगे तो पोस्ट ऑफिस में किस खाते में डालेंगे, तो रियल लाइफ से कनेक्टेड है। अगर आप पढ़ेंगे तो बहुत इंटरेस्टिंग subject है ये। लास्ट फिर से आगे आपके पास एचआरएम, यहाँ पे भी देखो एचआरएम दे दिया तो यहाँ ऑब्वियस है एचआरएम देंगे नहीं वो। Basis of accounting, fundamental of marketing और बिजनेस एथिक्स, अब ये सारे subjects आपके बचते हैं। तो बच्चे जो है ज्यादातर फंडामेंटल ऑफ मार्केटिंग चूज करते हैं इसमें से, ठीक है ना। अब <coughs> सिलेबस बनाने का एक तरीका है जो बनाया हुआ है, यहाँ एचआरएम दिया तो यहाँ क्यों दिया भैया एचआरएम, तो इसके अंदर बच्चे ये चूज करते हैं, या फिर जिनका अकाउंट्स बहुत अच्छा है तो मैं बोलूँगा ये चूज करो, क्योंकि अगर आपने यहाँ एचआरएम ले लिया तो यहाँ लेने ही नहीं देगा, ऑप्शन ही बंद कर देगा वो, ठीक है। तो एक ये subject ले लो फंडामेंटल, और एक basis, basics of accounting. Basics of accounting में वही रूल ऑफ डेबिट क्रेडिट ग्यारहवीं क्लास वाली अकाउंटिंग आ जाती है। तो जो दोनों में से स्टडी मटेरियल du के साइड पे अवेलेबल है, एसओएल के वेबसाइट पे भी आप एक बार स्टडी मटेरियल डाउनलोड, अभी तो देखो सिलेक्शन का नहीं आएगा, आप डाउनलोड करके भी उसे पढ़ सकते हैं, उसके हिसाब से आप तैयारी कर सकते हैं। और बाकी अभी बहुत टाइम है आपके पास ऑप्शन। तो बाकी मैंने सिर्फ और सिर्फ फाइनेंशियल मैनेजमेंट का जैसे कि बैच स्टार्ट किया है, इसमें से सिर्फ और सिर्फ किसका, फाइनेंशियल मैनेजमेंट का, स्टार्टिंग से इसलिए कर दिया कि मैं भी अब ऐसा नहीं करूँ कि सिलेबस खत्म करना है, डेढ़ डेढ़ घंटे की क्लास, दो दो घंटे की, एक सवा घंटे की क्लास लेंगे, आराम से पढ़ेंगे और आराम से इजीली सिलेबस खत्म हो जाएगा। ऐसा भगदड़ नहीं मचाना है इसके अंदर। पिछले बार भी बहुत कम टाइम मिला था बच्चों को, तो मैंने पूरा टेन ईयर कवर कराया था। टेन ईयर अपडेट होके आ जाएगा, पिछले साल का मार्केट में वैसे अवेलेबल है, तो इसके हिसाब से। अब सर ऑनर्स वाले क्या चूज करें? ऑनर्स वाले बच्चों का सिलेबस है मेन, तो ऑनर्स वालों में ना ये कोर subjects है जिसके अंदर उन्होंने बोला ऑनर्स वालों बच्चे आपको तो ये पढ़ना ही पढ़ना पड़ेगा। और इसमें ना एक subject और है प्रिंसिपल ऑफ माइक्रो इकोनॉमिक्स। किधर आया, मैंने माइक्रो इकोनॉमिक्स नहीं बोला, कहाँ आ जाता है? एक subject आया नहीं, नहीं एक subject उनका ना कंपलसरी कर देते हैं वो माइक्रो, हाँ एसओएल में माइक्रो इकोनॉमिक्स कंपलसरी है, वो किधर गया? नहीं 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 नहीं, नहीं इनका मेन में कर देते हैं। एक subject और लिख रहा हूं, यहाँ पे आया नहीं है du के सिलेबस में, मतलब कि मैंने यहाँ पे टाइप नहीं कराया हो, शायद माइक्रो इकोनॉमिक्स कंपलसरी करते हैं एसओएल वाले, जो कि लेना ही लेना पड़ेगा, कॉलेज में भी कंपलसरी करते हैं, तो वो ले सकते हो। अब इस वाले से देखो, इस वाले सेक्शन में नहीं है, इस वाले सेक्शन में नहीं है, आई एम श्योर इस वाले सेक्शन में हो सकता है, जो कि बच्चे ले लेते हैं, और इस सेक्शन में तो आप बच्चे यही लेते हैं प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग, ठीक है ना।